Investing होती है वो काफ़ी बोरिंग होती है और जो trading होती है वो लोगों को काफ़ी थ्रिल देती है। एक तो बहुत जल्दी पैसा डबल करने का जो है यहाँ पे जरिया दिख रहा होता है। यूट्यूब पे आपको हज़ारों लाखों वीडियो मिल जाएंगी कि Stock Market में पैसा कैसे कमाया जाए। Trading से आप लोगों का घर चलेगा। Trading आप ऐसे समझिए कि आप अपना एक जॉब कर रहे हैं। आप इस देश की सबसे बड़ी पचास कंपनी में हिस्सेदारी ले सकते हैं सिर्फ एक सौ अस्सी रुपए से। कहीं ना कहीं हम सबके मन में ये होता है कि हम Financially Independent बने। अब Financially Independent का मतलब क्या है? मैं पिछले ग्यारह साल से प्रोफेशनल कोर्सेज के स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूं, जैसे कि C A, A C C A. I am the co founder of Edu ninety one, Learn ninety one and Skill ninety one, जहां पे बहुत सारे स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़ते हैं और बहुत कुछ सीखते हैं, सिर्फ अपने कोर्सेज को लेके नहीं, और भी बहुत सारे ऐसे स्किल्स जो उनको आगे बढ़ने में हेल्प करते हैं। मेरा नाम है neeraj arora। दो हज़ार सत्रह में मैंने अपनी Investing की जर्नी शुरू करी थी। दो हज़ार सत्रह से मैं Investing कर रहा हूँ, सीख रहा हूँ, सिखा रहा हूँ। आज तक मैं हज़ारों लोगों को जो है Investing के बारे में बता चुका हूँ, सिखा चुका हूँ और उनको मोटिवेट करके Investing करा चुका हूँ। पिछले दो सालों में मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जो है वो Stock Market के अंदर एंट्री लेना चाह रहे हैं या एंट्री ले चुके हैं। आप में से भी कई लोग होंगे जो तैयार होंगे Stock Market में Investing करने के लिए। लेकिन जब भी मैं देखता हूं किसी एक न्यू कमर को, जैसे कि अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं Stock Market को, तो सबसे पहला डाउट जो आता है वो ये आता है कि मैं Trading करूं या Investing करूं। और आज हम इसी मुद्दे को बहुत डिटेल में पिक करने वाले हैं कि Trading और Investing होती क्या है, किसको Trading करनी चाहिए, किसको Investing करनी चाहिए, दोनों के ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, दोनों के गोल्स क्या होते हैं और कैसे आप एक सक्सेसफुल इन्वेस्टर या सक्सेसफुल ट्रेडर बन सकते हैं। सबसे पहले हम इन दोनों टर्म्स के बेसिक मीनिंग जान लेते हैं कि Investing क्या होता है और Trading क्या होता है। Investing में आप एक बिजनेस को समझते हैं और उसमें लंबे समय के लिए अपना पैसा लगाते हैं, इस उम्मीद में कि वो बिजनेस जो है आगे बहुत सारे और पैसे कमाएगा और आपको कैपिटल एप्रिसिएशन मिलेगा। Trading में हम लोग क्या करते हैं, हम लोग स्टॉक्स को खरीदते हैं इस उम्मीद में कि जो हमने Stock खरीदा है आज, वो शायद आज ही थोड़ा और ऊपर प्राइस पे जाएगा और उसे बेच के हम लोग पैसे कमा लेंगे। Investing में जब भी हम लोग जाते हैं, हमारा टारगेट होता है कि हमें बहुत सारा रिटर्न बनाना है, हमें वेल्थ क्रिएट करनी है। Trading में जब हम जाते हैं तो हमारा पर डे के बेसिस पे रिटर्न बनाने का जो है वो टारगेट होता है। इन्वेस्टर जो है वो एक बिजनेस को देख के इन्वेस्ट करता है कि बिजनेस के फंडामेंटल कैसे हैं, बिजनेस जो है वो कैसे काम करता है, और ट्रेडर जो है वो प्राइस को देख के इन्वेस्ट करता है कि प्राइस की मूवमेंट कैसे हो रही है। इन्वेस्टर जो है वो करता है फंडामेंटल एनालिसिस, वो कंपनी को समझता है, कंपनी की मैनेजमेंट को समझता है, कंपनी के बिजनेस को समझता है और उसके बाद जाके कॉल लेता है कि मैं इन्वेस्ट करूं या ना करूं। ट्रेडर जो है वो न्यूज़ बेस्ड काम करता है, उसे दिख रहा होता है कि आज प्राइस किसी न्यूज़ की वजह से ऊपर या नीचे जा सकता है, या उसका कोई और रिकॉर्ड होता है जिसे वो टेक्निकल एनालिसिस बोलते हैं, उसके बेसिस पे वो डिसाइड करता है कि आज प्राइस ऊपर या नीचे जाएगा और उसके बेसिस पे वो उस पर प्ले करने की कोशिश करता है कि मैं कम में खरीद के ज़्यादा में बेच दूं।
Investing या trading का डिसीजन लेने से पहले सबसे पहले आपने अपने आप को जानना है कि आप क्या चाहते हैं। देखिए, दोनों ही चीज़ें की जा सकती हैं अगर आपके पास सही ट्रेनिंग हो, अगर आपके पास सही नॉलेज हो, लेकिन आपको अपने आप को जानना पड़ेगा। जब आप इन्वेस्टर बनना चाहते हैं तो आपको उतना समय नहीं चाहिए जितना एक ट्रेडर को चाहिए। ट्रेडर एक फुल टाइम ऑक्यूपेशन है। Trading से आप लोगों का घर चलेगा। Trading आप ऐसे समझिए कि आप अपना एक जॉब कर रहे हैं जिसमें आपको पूरा टाइम बैठना पड़ेगा और आपको एक्टिव रहना पड़ेगा। Investing ऑन द कॉन्ट्रेरी एक फुल टाइम ऑक्यूपेशन नहीं है। Investing आप बहुत आसानी से Stock Market के अंदर जो है एंट्री ले सकते हैं म्यूचुअल फंड या और इंस्ट्रूमेंट्स के थ्रू, जहां आपको बहुत ज्यादा समय देने की जरूरत नहीं है। तो सबसे पहले बैठिए, अपनी नीड्स, अपने गोल्स, अपने ऑब्जेक्टिव्स लिखिए कि आप एक्चुअली आपके पास समय कितना है। अगर आप लोग फुल टाइम अपना Stock Market को दे सकते हैं then trading is for you. लेकिन आप चाहते हैं कि मैं अपनी फुल टाइम ऑक्यूपेशन जो भी आप कर रहे हैं, हो सकता है आप डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, सीए हो, आप फुल टाइम अपना वहां पे देना चाहते हैं, लेकिन फिर भी आप लोग स्टॉक मार्केट्स में इन्वेस्ट करके जो है वेल्थ क्रिएट करना चाहते हैं, then investing is for you. अगर आप एक स्टूडेंट हैं और आप मेरे पास आके पूछते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए Investing या Trading, तो फिर से सबसे पहले तो मैं आपसे यही बोलूंगा कि आप अपने बारे में लिखिए, अपने गोल्स, ऑब्जेक्टिव, नीड्स लिखिए, उसके बाद डिसाइड कीजिए। बीइंग अ स्टूडेंट आप कुछ ना कुछ ऐसी पढ़ाई कर रहे होंगे जिसमें आपको बहुत सारा समय देना पड़ता होगा। तो अगर आप Stock Market में भी एक्टिव नहीं रह सकते हैं, जो मेरे हिसाब से मेरे, मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि आपको रहना भी नहीं चाहिए, क्योंकि उससे कहीं ना कहीं आपकी जो है पढ़ाई सफर कर सकती है। तो अगर आप फुल टाइम एक्टिव नहीं रह सकते हैं तो investing is for you. Otherwise अगर आपको लगता है कि नहीं, आपका कोर्स आपको इतना समय देता है कि आप पूरा समय दे सकते हैं, आप सुबह नौ से लेके साढ़े तीन बजे तक, यानी उस, इवन उसके बाद भी अगर आप बैठ सकते हैं, तो definitely you should go for trading. एक बहुत बड़ा सवाल मेरे सामने आता है स्टूडेंट्स का कि Stock Market में हम आना तो चाहते हैं लेकिन हमारे पास फंड्स नहीं है, पैसे नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप लोगों के पास बहुत सारी सुविधाएं हैं। आप चाहें तो पाँच सौ रुपये महीने से एसआईपी शुरू कर सकते हैं। अगर आपके पास five hundred rupees per month भी अगर आप नहीं निकाल पा रहे हैं, so let me tell you, आप one eighty, one eighty two rupees से भी जो है इंडेक्स फंड में इन्वेस्ट कर सकते हैं, ईटीएफ में इन्वेस्ट कर सकते हैं और आप इस देश की सबसे बड़ी पचास कंपनी में हिस्सेदारी ले सकते हैं सिर्फ एक सौ अस्सी रुपए से। Investing जनरली आप अपने लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए करते हैं। हो सकता है अपने रिटायरमेंट का कॉर्पस बनाना चाहते हो, हो सकता है आप आगे कोई बहुत बड़ा प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हो, और Trading ऑन द कॉन्ट्रेरी आप अपनी डेली नीड्स के लिए करते हैं। बट मैं आपको बार बार यही समझाऊंगा कि Trading सुन के ऐसा तो लगता है कि हम डेली उससे पैसा कमा सकते हैं, बट दूसरा एस्पेक्ट भी आपको ज़रूर ध्यान में रखना है कि आप वहाँ पर डेली पैसा गवा भी सकते हैं। तो आपको हर चीज़ के दोनों एस्पेक्ट देख के चलने हैं। Investing लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए, Trading आपके डे टू डे पैसा कमाने का एक जरिया है, लेकिन एट द सेम टाइम इसको बिल्कुल ऐसे मत समझिए कि गारंटी है पैसा कमाने की, यहाँ पैसा लूज भी कर सकते हैं। क्या हम Investing में पैसा लूज नहीं कर सकते? Investing में भी अगर आप लोग किसी कंपनी में बिना सोचे समझे पैसा लगाएंगे तो वहां पे भी पैसा लूज कर सकते हैं। Trading और Investing में से क्या आसान है और क्या मुश्किल है, मैं आपको बता दूं कि दोनों को ही करने के लिए, चाहे आप ट्रेडर बनना चाहते हैं या आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बनना चाहते हैं, आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। मेहनत किस जगह पे करनी पड़ेगी, आपको सीखनी पड़ेगी दोनों ही चीज़ें। ऐसा नहीं होगा कि आप लोग बस आज पैसा लगा के बैठे और आपने Trading करनी शुरू करी और पैसा कमा लेंगे। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें सीखनी पड़ती है, इसकी प्रॉपर ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। ऐसे ही Investing है। Investing बहुत सारे तरीके से की जा सकती है। एक है म्यूचुअल फंड के थ्रू, या फिर आप डायरेक्ट जो है वो बिजनेसेस के अंदर पैसा इन्वेस्ट कर सकते हैं। म्यूचुअल फंड आसान है, थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है जब आपको स्टॉक पिक करने पड़ते हैं। और trading अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मुझे trading सबसे ज़्यादा मुश्किल लगती है और Investing कंपैरेटिवली आसान रखती है। और म्यूचुअल फंड के अंदर भी जब आप जाते हैं तो वहाँ पे भी आपको एक्टिव फंड्स, पैसिव फंड्स मिलते हैं। पैसिव फंड से आपकी Investing की जर्नी और बहुत ज़्यादा आसान हो सकती है। लेकिन एक बात मैं सबको बोलना चाहूँगा, जो भी Investing या trading कुछ भी करना चाहते हैं स्टॉक मार्केट्स में आने से पहले प्रॉपर स्टडी, प्रॉपर रिसर्च बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जैसा हमने अभी पहले डिस्कस किया था कि बहुत सारे बहुत सारे लोगों ने जो है वो एंट्री ली है Stock Market में, तो जो बहुत सारे लोग Stock Market में एंट्री ले रहे हैं तो सिखाने वाले लोग भी बहुत सारे आ रहे हैं। और खासकर यूट्यूब पे आपको हज़ारों लाखों वीडियो मिल जाएंगी कि Stock Market में पैसा कैसे कमाया जाए। मैं आप लोगों को ये रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप अपनी खुद की रिसर्च ज़रूर करें। कभी भी किसी वीडियो को देख के, कभी भी किसी की सिर्फ और सिर्फ इनकम को देख के आप ऐसे इन्वेस्ट ना करें। आपको दोनों के लिए ही, Investing के लिए भी और trading के लिए भी प्रॉपर रिसर्च, प्रॉपर नॉलेज चाहिए। अब बात कर लेते हैं रिटर्न्स के बारे में, क्योंकि अल्टीमेटली हम लोग Stock Market में आ क्यों रहे हैं? रिटर्न्स कमाने के लिए। सो, एक इन्वेस्टर का माइंडसेट कैसा होता है, मैं आपको सच बताऊं तो एक जेन्युइन इन्वेस्टर अपना टारगेट रखता है या उम्मीदें रखता है बहुत कम। वो चाहता है कि मुझे 10 से 15% का रिटर्न जो है पर ईयर मिलता रहे। ऑन द कॉन्ट्ररी एक ट्रेडर शायद इतना रिटर्न पर मंथ में कमा लेता हो, लेकिन हमेशा जो मैंने पहले बोला था याद रखिएगा कि जब यहाँ पे 10 से 15% महीने का टारगेट रखा जाता है कमाने का, तो उतना पैसा आप गवा भी सकते हैं। और इन्वेस्टर जो है अपने रिटर्न एपेटाइट को थोड़ा सा कम रखता है। ट्रेडर जो है वो क्योंकि उसे अपना घर चलाना है trading से, तो उसको हमेशा लगता है कि मैं कम से कम 10% रिटर्न जो है अपना महीने का निकाल लूँ। और दोनों में ही इससे बहुत ज़्यादा और इससे बहुत कम भी रिटर्न जो है वो निकल सकते हैं। Stock Market की यही खास बात है, यहाँ पे गारंटेड रिटर्न्स कभी नहीं होते हैं। यहाँ पे मैं आपको दोनों के बीच में एक बहुत अच्छा डिफरेंस बताता हूँ। जो Investing होती है वो काफ़ी बोरिंग होती है और जो trading होती है वो लोगों को काफ़ी थ्रिल देती है। सुबह 9 बजे उठ के स्क्रीन के सामने बैठ जाना, और सुबह 9 क्यों, लोग बाग सुबह 8 बजे से उसकी तैयारी शुरू कर देते हैं और उसके बाद शाम तक जो है उसी के ऊपर डिस्कशन चल रहे हैं, वहीं पे जो है पूरी पूरी नजरें गड़ा के बैठे हुए हैं। और यही वो कारण है जिससे यंगस्टर्स को trading अपनी तरफ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट भी करती है। ए, एक तो बहुत जल्दी पैसा डबल करने का जो है यहाँ पे जरिया दिख रहा होता है। बी, यहाँ पे आपको जब प्राइस मूवमेंट दिखती है ना तो आपके दिल की धड़कनें जो है वो बढ़ जाती हैं। और ऑन द कॉन्ट्ररी अगर मैं Investing की बात करता हूँ, Investing में जब आप जाते हैं तो ये बहुत बोरिंग एक्टिविटी है। आपने एक बार रिसर्च करके एक कंपनी को चूज कर लिया, अब आप उस कंपनी में पैसा डाल के जो है भूल जाते हैं। पीरियोडिक रिव्यू चाहिए फॉर श्योर, लेकिन मैंने ऐसा देखा है अपनी जर्नी में कि 2017 में मैंने जिस कंपनी में इन्वेस्ट किया था, आज तक मैं उस कंपनी को होल्ड कर रहा हूं और शायद आने वाले 10 साल तक और करूंगा, जब तक मुझे वहां पे कोई Red Flag नहीं दिख जाता। मन में सवाल आता होगा कि Red Flag क्या होते हैं। सबसे बड़ा Red Flag जो मुझे दिखता है, जिसको मैं रिव्यू में यूज करता हूं, वो है कंपनी की मैनेजमेंट। अगर मैनेजमेंट में कोई इशू है, मैं जरूर उस कंपनी से बाहर निकलना चाहूंगा। दूसरी चीज जो मैं देखता हूं वो है कंपनी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स। सो मैनेजमेंट और फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को हमेशा रिव्यू करते रहना चाहिए। अब इस हमेशा का मतलब ये नहीं है कि रोज सुबह उठ के आप उसकी मैनेजमेंट और उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को रिव्यू कर रहे हो। कम से कम कंपनी को एक साल दो साल का समय दीजिए और उसके बाद उसकी मैनेजमेंट को, उसके फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को रिव्यू कीजिए।
एट द सेम टाइम थोड़े सतर्क रहिए, उस कंपनी की न्यूज़ अलर्ट्स अपने पास रखिए, हो सकता है मैनेजमेंट में कल ही कुछ गड़बड़ हो तो वो आपको ज़रूर पता चलनी चाहिए। तो कंपैरेटिवली अगर हम देखें तो Investing एक बोरिंग एक्टिविटी है और जनरली लोग बाग इस तरफ इसलिए भी अट्रैक्ट नहीं होते, क्या यार इन्वेस्ट करके सिर्फ बैठ जाऊं, सिर्फ सोचता रहूं, तो वहां पे कभी-कभी लोगों को लगता है इन्होंने हमारा जो है वो पूरा का पूरा टाइम टेबल डिस्टर्ब कर दिया Investing करके। ऑन द कॉन्ट्रेरी ट्रेडर्स बहुत एक्टिव रहते हैं, वो सारा दिन इसके बारे में बात करते रहेंगे, ट्वीट करते रहेंगे और कहीं ना कहीं इससे रिलेटेड चर्चा करते रहेंगे। मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि मैं सीए स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ। अब पता है कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ? इनकम टैक्स। अब वहां पे जब इनकम टैक्स पढ़ाता हूँ तो यहाँ पे तो टैक्स की बात करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आप Investing करते हैं तो आप टैक्सेस में ही लाखों करोड़ों रुपए बचा सकते हैं, और जब आप Trading करते हैं, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि एक ट्रेडर पे अगर बहुत सारा पैसा कमा रहा है तो 42.744% तक का इनकम टैक्स लग सकता है। ऑन द कॉन्ट्रेरी एक इन्वेस्टर जितना भी पैसा कमा ले उसके ऊपर 10-15% से ऊपर का टैक्स नहीं लगेगा। बिल्कुल सही सुना आपने कि 10-15% से ऊपर का टैक्स नहीं लगेगा, चाहे करोड़ों की इनकम क्यों ना हो। और इधर Trading में अगर आपकी इनकम करोड़ों में जा रही है, भगवान करे सबकी जाए, अगर आपकी इनकम करोड़ों में जा रही है तो आपके ऊपर 42.744% तक का टैक्स लग सकता है। ये टैक्सेस शायद आपको भी बड़े छोटे लगते हों, लेकिन ये लॉन्ग रन में बहुत बड़ा डिफरेंस जो है वो क्रिएट कर देते हैं। मैं पर्सनली Investing की तरफ गया भी इसलिए क्योंकि यहाँ पे टैक्स सेविंग जो है वो बहुत ज़बरदस्त हो रही थी, बहुत ज़्यादा डिफरेंस जो है टैक्सेस में आ जाता है। एक ट्रेडर जब पैसे कमाता है किसी शेयर को बेच के, तो आपको पता है वो उसके profit and gains and business of profession में जाता है, यानी कि वो उसका बिजनेस माना जाता है। लेकिन एक इन्वेस्टर जब पैसा कमाता है तो वो कैपिटल गेन्स हेड में जाता है। इनकम टैक्स में टोटल मिला के 5 हेड्स होते हैं, जिसमें से दो के बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। One is PGBP, that is profit and gains of business and profession, and second is capital gain. जब मैं इन्वेस्टर हूं तो मेरा टैक्स कैपिटल गेन हेड में लगता है और वहां पर मुझे बहुत फायदा होता है। फॉर एग्जाम्पल, इस साल मैंने अपनी Investment को बेचा और मुझे 10 लाख का प्रॉफिट हुआ। अब क्या होगा, पहले तो इसमें से 1 लाख पे कोई टैक्स नहीं है, सबसे पहली बचत यहाँ पे, यानी अगर आपके घर में 4 लोग हैं और चारों लोगों ने 10-10 लाख का प्रॉफिट कमाया है तो आप लोगों को 40 लाख में से 4 लाख पे कोई टैक्स नहीं देना। अब जो आपके 36 लाख बच गए हैं उस पर आपके लिए सिर्फ और सिर्फ टैक्स होगा 10% का, दैट्स इट. यानी हर इंडिविजुअल के लिए हर साल में 1 लाख तक का टैक्स जो है वो माफ, 1 लाख तक की इनकम पे जो है टैक्स माफ होता है अगर आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो रहा है Investing पे। और ट्रेडर की इनकम जो जैसे मैंने आपको बताया कि ये जाती है बिजनेस एंड प्रोफेशन हेड में, और बिजनेस एंड प्रोफेशन हेड में आपके ऊपर स्लैब रेट्स लगते हैं। हो सकता है आप 5% वाले स्लैब में आते हो, 20% वाले स्लैब में आते हो, 30% वाले स्लैब में आते हो, और स्लैब के बाद आपके ऊपर सरचार्ज भी आता है जो कि 37% तक जा सकता है। इन सबको मिला के मैं बता रहा था कि अगर किसी की इनकम करोड़ों में है तो उसके ऊपर टैक्स जो है वो 42.744% तक जा सकता है। कहीं ना कहीं हम सबके मन में ये होता है कि हम Financially Independent बने। अब Financially Independent का मतलब क्या है? Financially Independent का मतलब ये नहीं होता कि आपको काम ही नहीं करना पड़ेगा। फाइनेंशियली इंडिपेंडेंस का मतलब सीधा होता है you will work because you want to, not because you have to. और जहां पे वर्ड आता है फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस, वहां पे सबकी चॉइस होती है Investing. Financial इंडिपेंडेंस के लिए Investing जरूरी क्यों है? आप एक छोटी सी एक्सरसाइज कर सकते हैं मेरे साथ। मैं आपके साथ में कुछ नंबर्स रखता हूं। मान लेते हैं आज आपके घर का खर्चा जो है वो पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ होता है। आप सबको पता है इन्फ्लेशन, आप सबने गाना भी सुना होगा, महंगाई डायन खाए जात है। तो क्या है ये महंगाई डायन, क्या है ये इन्फ्लेशन? इन्फ्लेशन एक सिंपल सी भाषा में अगर आपके साथ में बोलूं कि जो गुड्स और सर्विसेज के प्राइस में इंक्रीज होता है उसे हम बोलते हैं इन्फ्लेशन। इस इन्फ्लेशन के चलते हमारे रुपए की वैल्यू जो है वो कम होती जाती है। तो वापस चलते हैं अपने उस एग्जाम्पल पे जहां पे हमने एज्यूम किया था कि आपका घर का मंथली खर्चा जो है वो है twenty five thousand rupees per month. अब लगा लीजिए उसमें इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन वही जिससे गुड्स के और सर्विसेज के प्राइसेस बढ़ जाते हैं। छह परसेंट की इन्फ्लेशन हम ऑन एन एवरेज लेके चलते हैं। आपको पता है चालीस साल बाद यही पच्चीस हजार रुपए की जगह आपको कितने रुपए की जरूरत पड़ेगी? लगभग दो लाख साठ हजार रुपए महीना। मैंने ईयरली नहीं बोला है, दो लाख साठ हजार रुपए महीना आपका खर्चा होगा। अब आप इस बात को ऐसे भी समझिए कि आज अगर आपके घर का राशन पच्चीस हजार में आ जाता है तो आप लोगों को आज से चालीस साल बाद ढाई लाख रुपए महीना चाहिए होगा उस राशन को लाने के लिए। और अगर आप उस पैसे को सही जगह पे पार्क नहीं करेंगे, सही जगह पे इन्वेस्ट नहीं करेंगे, तो आपके पैसे की वैल्यू गिरती जाएगी और आप कभी भी अपने खर्चों को पूरा नहीं कर पाएंगे। और यहीं पे आती है investing, particularly investing in stock market. अगर आप Stock Market के हिस्टोरिक रिटर्न्स को उठा के देखें, आप सिर्फ इंडेक्स के भी हिस्टोरिक रिटर्न्स को उठा के देखें, तो आपको लगभग दिखेगा कि तेरह चौदह परसेंट के आसपास का रिटर्न मिलता आ रहा है। जब से हमारे निफ्टी फिफ्टी या फिर सेंसेक्स के इंडेक्स शुरू हुए थे तब से लेके अब तक अप्रॉक्सीमेटली तेरह चौदह परसेंट का रिटर्न जो है वो निकलता आ रहा है। और ये रिटर्न बहुत है आप लोगों को इन्फ्लेशन से बचाने के लिए, आप लोगों की एनॉर्मस वेल्थ क्रिएट करवाने के लिए और आप लोगों की परचेजिंग पावर को इंटैक्ट रखने के लिए। अब आप लोग Investing और Trading के बारे में समझते हैं, जानते हैं। अब आप लोग मार्केट में आने के लिए तैयार हैं, लेकिन मार्केट में आने से पहले मैं चाहूंगा आप एक एक्शन लें। क्या एक्शन लें? अपने बारे में जानें, अपना वाई जानें, अपनी नीड्स जानें, अपने गोल्स, अपने ऑब्जेक्टिव्स लिखें कि मार्केट में आप क्यों आना चाहते हैं और कैसे आना चाहते हैं। क्या आप Trading में जाना चाहते हैं या आप Investing में जाना चाहते हैं? आपको मैंने क्राइटेरियाज बताए जिसके बेसिस पे आप ये डिसाइड कर सकते हैं। आपके पास समय है, आप समय दे सकते हैं, आप पूरा दिन जो है स्क्रीन के सामने बैठ सकते हैं, आपकी और कोई एक्टिव ऑक्यूपेशन नहीं है तो डेफिनेटली आप Trading को एक बार ट्राई कर सकते हैं, लेकिन सीखने के बाद। लेकिन अगर आप लोग एक्टिवली कहीं और पे जो है एंगेज्ड हैं, फॉर एग्जाम्पल हो सकता है आप एक लॉयर हो और आपको दिन भर जो है काम करना होता हो, तो उस केस में आप लोग Investing के थ्रू जो है वो आ सकते हैं। मेरी आप लोगों से यही रिक्वेस्ट रहेगी कि Stock Market में आप जब भी इन्वेस्ट करें, अपना वाई जानने के बाद इन्वेस्ट करें और इन्वेस्ट जरूर करें, क्योंकि यहां से आप लोग अपनी वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं, अपना कॉर्पस क्रिएट कर सकते हैं, अपने फाइनेंशियल गोल्स को जो है वो अचीव कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपने इस वीडियो से बहुत कुछ सीखा और अब आप उसको अप्लाई करेंगे। Thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हां, सीखते रहें, क्योंकि सीखना बंद तो जीतना बंद।
क्योंकि आप josh Talks देख रहे हैं, जाहिर सी बात है कि आप अपनी जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं। ये जाहिर सी बात है कि आप अपनी जिंदगी को सीरियसली लेते हैं, आप वो सारे स्किल्स एक्वायर करना चाहते हैं जिससे आप जिंदगी में तरक्की कर सकें, लोगों से आगे बढ़ पाएं। और अगर ये सच है तो josh Talks का ही एक ऐप है Josh Skills, जहां एग्जैक्टली इसी चीज को करने के लिए बहुत ही खूबसूरत बहुत सारे कोर्सेज बनाए गए हैं। कोर्सेज जो लाखों स्टूडेंट्स ऑलरेडी ले चुके हैं। ये कोर्सेज स्पेसिफिकली सिर्फ एजुकेशनल नहीं है जहां आप एक्सेल स्किल्स, पावर पॉइंट स्किल्स और ये सब सीख सकते हैं, बल्कि लाइफ स्किल्स भी हैं, जहां आप पब्लिक स्पीकर कैसे बना जाए वो सीख सकते हैं, आप कॉन्फिडेंस कैसे एक्वायर कर सकते हैं वो सीख सकते हैं, आप हेजिटेशन के बिना कैसे बोलें वो सीख सकते हैं, आप अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप कर सकते हैं वो सीख सकते हैं। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। तो अगर आपको ये टॉक पसंद आया हो, josh Talks जो करता है वो पसंद है, तो आपको Josh Skills भी बहुत बहुत ही फायदेमंद लगेगा। आज ही डाउनलोड करें Josh Skills का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ाएं।